Hello friends, genius problem set में मैकेनिक्स का कुछ और प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। पहला प्रॉब्लम ये है, ये दूसरा प्रॉब्लम है, ये तीसरा प्रॉब्लम है और ये फोर्थ प्रॉब्लम है। तो आप इन चारों प्रॉब्लम्स को खुद से सॉल्व करिए। खुद से अटेम्प्ट करने के बाद आप मेरा सॉल्यूशन वीडियो देखिए। फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। A heavy box is being pulled using two tractors. One of these has velocity v1, the other v2. The angle between velocities is alpha. What is the velocity of the box if we assume that the ropes are parallel to velocity vectors? ये एक ट्रक है, ये दूसरा ट्रक है। ये ट्रक v1 velocity से और ये ट्रक v2 velocity से इस बॉक्स को पुल कर रहा है। तो पूछा है कि बॉक्स किस वेलोसिटी से आगे बढ़ेगा। अब बहुत से बच्चों को ये लगता है कि अच्छा सर ये v1 velocity vector है, ये v2 velocity vector है, तो क्यों ना हम लोग ऐसा कर दें कि जो नेट रिजल्टेंट वेलोसिटी होगा वो इन दोनों का वेक्टर सम होगा। ये triangle law of vector addition से हम लोग तीसरा वेक्टर v इधर निकाल दें और उसका जो मैग्नीट्यूड वगैरह होता है ना, triangle law of vector addition से कि मैग्नीट्यूड ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर क्या होगा, उसका यूज करके इस v का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन फाइंड कर ले। तो ये बिल्कुल गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि देखिए ये ट्रक इसको v1 velocity से खींच रहा है, ये v2 velocity से खींच रहा है, तो जो नेट रिजल्टेंट वेलोसिटी होगा इस बॉक्स का वो v1 plus v2 नहीं होगा। जब आप किसी बॉक्स पे दो फोर्स लगाते हैं, मान लीजिए कि इधर हमने फोर्स F1 लगाया, इधर हमने फोर्स F2 लगाया, तो फोर्स का जो रिजल्टेंट होता है वो दोनों का vector sum F1 plus F2 हो जाता है। लेकिन जब हम लोग वेलोसिटी की बात कर रहे हैं ना कि इस बॉक्स को एक ट्रक इधर की डायरेक्शन में v2 velocity से पुल कर रहा है, दूसरा ट्रक v1 velocity से इस डायरेक्शन में पुल कर रहा है, तो इस बॉक्स की जो अपनी वेलोसिटी होगी वो इन दोनों का वेक्टर सम नहीं होगा। वही इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है और ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही यूनिक क्वेश्चन है। इसमें जो कॉन्सेप्ट्स मैं अभी आपको यूज़ करूंगा और जो मैथमेटिकल टेक्निक्स यूज़ करूंगा, जनरली वो सारे टेक्निक्स फिजिक्स के क्वेश्चन में यूज़ नहीं होते हैं, लेकिन बहुत ही बेसिक लेवल का टेक्निक है जो आप लोगों ने क्लास एट और नाइन में ही सीखा होगा। उसी टेक्निक का यूज़ करके हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। एक ये स्ट्रिंग है और दूसरा स्ट्रिंग ये है, और इस स्ट्रिंग के दोनों एंड पे क्या है, एक एंड पे ट्रक है, दूसरे एंड पे बॉक्स है। तो जब भी इस तरह का दो बॉडी किसी स्ट्रिंग वगैरह से कनेक्टेड हो, मान लीजिए कि ये स्ट्रिंग है और दो बॉडी बना दो भाई, यहाँ पर एक बॉडी है और यहाँ पर एक बॉडी है, दोनों बॉडी मूव कर रहा है। तो याद कीजिए जो कंस्ट्रेंट रिलेशन वाला चैप्टर था ना, उसमें मैंने डिटेल में समझाया था कि अगर एक स्ट्रिंग है और स्ट्रिंग के एक एंड पे एक बॉडी है, मान लीजिए कि वो v1 velocity से मूव कर रहा है, स्ट्रिंग के दूसरे एंड पे कोई दूसरा बॉडी है जो v2 velocity से मूव कर रहा है, तो दोनों में रिलेशन क्या होता है? रिलेशन ये होता है कि स्ट्रिंग के एंड पे जो दोनों पार्टिकल्स हैं उनके पास जो वेलोसिटी होती है, तो वेलोसिटी अलोंग द स्ट्रिंग वो सेम होता है। ध्यान रखिए, velocity along the string same होना है। क्यों सेम होना है? क्योंकि इस स्ट्रिंग का लेंथ तो कांस्टेंट है, और साथ ही साथ आप ये भी देख रहे हैं कि ये स्ट्रिंग स्लैक तो हो नहीं रहा है ना, ये ट्रक इस बॉक्स को खींच रहा है, तो ये स्ट्रिंग जो है, ये वाला स्ट्रिंग या ये वाला स्ट्रिंग स्लैक तो हो नहीं रहा है, उसका लेंथ घट नहीं रहा है। उसी तरह इस स्ट्रिंग का लेंथ बढ़ भी नहीं रहा है। तो स्ट्रिंग का ना तो लेंथ बढ़ रहा है ना उसका लेंथ घट रहा है। यानी कि जो दो एंड पे दो पार्टिकल्स हैं, एक बॉक्स है और एक ट्रक है, दोनों के पास जो अपनी अपनी वेलोसिटी होगी उस वेलोसिटी का component along the string same होना है। ये बेसिक फंडा होता है, तो वही फंडा आपको इस क्वेश्चन में लगाना पड़ेगा। मान लीजिए कि ये जो बॉक्स है उसकी वेलोसिटी v हो जाती है, तो इस v और इस v2 में क्या रिलेशन होगा? इस v का component in this direction along the string वो किसके बराबर होगा? v2 के बराबर होगा, क्योंकि ये जो v2 velocity vector है वो क्या है? वो तो अलोंग द स्ट्रिंग है ना। देखिए ये जो v2 velocity vector है वो अलोंग द स्ट्रिंग है, तो इस v2 velocity vector का component in the direction of the string क्या हो गया? v2 हो गया। उसी तरह इस v1 velocity का component in the direction of string क्या हो गया? v1 ही हो गया। अब हम लोग वेलोसिटी ऑफ द बॉक्स लेते हैं ये v, तो इस v का कंपोनेंट इन दिस डायरेक्शन क्या होना है? वो v2 के बराबर होगा। तो ये v1 velocity है, ये v2 velocity है। अभी मैं क्या कह रहा हूं कि ये जो बॉक्स है इसका जो वेलोसिटी होगा, मान लीजिए कि कुछ इस डायरेक्शन में है और इस वेलोसिटी का नाम हम लोग क्या कर दें, नाम इसका v कर देते हैं। तो ये जो v है, इस v का component in this direction along this direction किसके बराबर होना है? v2 के बराबर होना है। यानी कि ये v जो है वो कहाँ तक जाएगा? इस v2 से आप एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करिए, उसी लाइन पे कहीं v velocity टर्मिनेट करेगा। समझिए, अब ये थोड़ा सा ज्योमेट्रिकल हो रहा है, मैं फिर से आपको समझाता हूँ क्या हो रहा है। मैं क्या कह रहा हूँ कि जो v वेलोसिटी है वो कुछ ऐसा बनेगा और ऐसा बनना चाहिए इस v वेलोसिटी को सच दैट इस v वेलोसिटी का कंपोनेंट जब हम लोग लेंगे इस लाइन के अलोंग तो वो v2 के बराबर हो जाए। v2 यहाँ तक है, तो इस v2 से अगर मैं एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करूं और v वेक्टर ये है, ये वाला, तो हम लोग कह सकते हैं कि v का कंपोनेंट इन दिस डायरेक्शन किसके बराबर हो गया? v2 के बराबर हो गया। यानी कि v वेक्टर जो मुझे फाइंड करना है उसको फाइंड करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग ये कर सकते हैं कि v2 से आप एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करिए, ठीक है, परपेंडिकुलर ये हुआ।
आप v1 से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करिए, ये लाइन, और दोनों परपेंडिकुलर जहाँ पे मीट करता है इस पॉइंट पे, अब आप क्या करिए, इस पॉइंट को इससे कनेक्ट कर दीजिए, इससे। तो ये जो वेलोसिटी वेक्टर मिला ना, ये आपको v vector मिला। अब ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, ये समझना बहुत ज़रूरी है। फिर से मैं समझाता हूँ। मैं क्या चाह रहा हूँ कि ये जो v velocity vector है, इसका कंपोनेंट अलोंग दिस लाइन, उसकी मैग्नीट्यूड v2 के बराबर होनी चाहिए इस स्ट्रिंग के अलोंग। तो देखिए, ये जो ब्लू वाला v vector है, इसका कंपोनेंट लेंगे इसके अलोंग, तो कंपोनेंट लेने के लिए क्या करना पड़ता है, इस जगह से हमें एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करना है तो कंपोनेंट मिल जाएगा। और हम लोग ये भी चाह रहे हैं कि कंपोनेंट जो है वो इस v2 के मैग्नीट्यूड के बराबर हो, यानी कि जो परपेंडिकुलर यहाँ से आएगा वो इस v2 के एंड पे टर्मिनेट करेगा। तो इसका मतलब हम लोग इस v2 से एक परपेंडिकुलर ऐसे लाइन बना दें। उसी तरह ये जो v vector है उसका कंपोनेंट इन दिस डायरेक्शन वो v1 के बराबर है। तो हम लोग क्या करते हैं कि v1 जहाँ पे टर्मिनेट कर रहा है वहीं से हम लोग एक परपेंडिकुलर लाइन बना दें, और ये दोनों परपेंडिकुलर जहाँ पर इंटरसेक्ट कर रहा है उस पॉइंट और इस पॉइंट को अगर आप कनेक्ट करिएगा तो ये आपको नया v vector मिल जाएगा। इस v vector की क्या खासियत है? खासियत ये है कि इस v का कंपोनेंट इस डायरेक्शन में क्या हो जाएगा, v cos, जो भी एंगल यहाँ पर हो उसका कंपोनेंट किया हमने v cos theta one या कुछ भी आएगा तो वो v2 के बराबर आ जाएगा इस डायरेक्शन में। उसी तरह इस v velocity का कंपोनेंट इन दिस डायरेक्शन किसके बराबर हो गया, v1 के बराबर हो गया। तो यही तो मैं चाहता था ना। मैं क्या चाहता था, मैं ये चाहता था कि मुझे ऐसा वेलोसिटी वेक्टर मिले जिसका कंपोनेंट इस लाइन के अलोंग, इस लाइन के अलोंग v2 के बराबर हो और जिसका कंपोनेंट इस लाइन के अलोंग v1 के बराबर हो। मुझे करना क्या था, मुझे फाइंड करना था कि ये जो बॉक्स है वो किस वेलोसिटी से मूव कर रहा है, मुझे ये फाइंड करना था। मैंने क्या पता किया कि इस बॉक्स की कुछ भी वेलोसिटी हो, किसी भी डायरेक्शन में हो, कंस्ट्रेंट रिलेशन से क्या रिलेशन आता है कि इस बॉक्स की वेलोसिटी का कंपोनेंट यानी कि इस v का कंपोनेंट इस स्ट्रिंग के डायरेक्शन में वो किसके बराबर होना चाहिए, इस ट्रक के वेलोसिटी के कंपोनेंट के बराबर होना चाहिए। ट्रक की जो वेलोसिटी है ये v2 वो अलोंग स्ट्रिंग है, यानी कि इस वेलोसिटी का कंपोनेंट अलोंग स्ट्रिंग तो v2 हो गया। तो कंडीशन क्या आया, v वैसा वेक्टर है जिसका कंपोनेंट इस डायरेक्शन में, इस स्ट्रिंग के डायरेक्शन में v2 के बराबर होना चाहिए। यानी कि v ऐसा वेक्टर हो जिसका जब हम लोग कंपोनेंट लेंगे इस डायरेक्शन में, कंपोनेंट लेने का मतलब क्या है कि यहाँ से जब परपेंडिकुलर आएगा तो परपेंडिकुलर के बाद जो ये कंपोनेंट मिलेगा ये v2 के बराबर हो जाए। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, कंपोनेंट जो है वो v2 के बराबर है, इसका मतलब v2 से ही हम लोग एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर दें और जो v vector है वो यहाँ हो सकता है, यहाँ हो सकता है, यहाँ हो सकता है, यहाँ कहीं हो सकता है।
लेकिन अभी तो दूसरा कंडीशन भी है ना, दूसरा कंडीशन ये है कि जो v vector है उसका कंपोनेंट इस डायरेक्शन में v1 के बराबर हो, यानी कि ये जो लेंथ है, कौन सा लेंथ, ध्यान से देखो, ये वाला लेंथ किसके बराबर है, v1 के बराबर है। हम लोग बोल रहे हैं कि इस v vector का कंपोनेंट इस डायरेक्शन में v1 के बराबर होगा। हम लोग यहीं पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करें, दोनों परपेंडिकुलर जहाँ पे मीट कर रहा है वो पॉइंट और बॉक्स का पॉइंट दोनों को आप ज्वाइन करिए, जो वेक्टर मिल गया वो v vector हो गया। तो वेलोसिटी ऑफ बॉक्स क्या होगा, इस डायरेक्शन में होगा, उसका मैग्नीट्यूड ये होगा। तो यहाँ तक तो समझ में आ गया। अब बात आती है कि इस वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कैसे फाइंड किया जाए। अब इसमें देखिए मैं दो टेक्निक लगाता हूँ। आप इस वेलोसिटी v को डायरेक्टली तो फाइंड नहीं कर पाएंगे, लेकिन मैं एक चीज़ तो फाइंड कर सकता हूँ। ये वाला जो लेंथ है ना, ये वाला लाइन का कोसाइन रूल से ये तो सबको पता होगा ना कि ए सी स्क्वायर क्या हो जाएगा, जो ये we one square है उसका square plus V two square minus two V one V two cos alpha होगा। ये एंगल तो अल्फा है, ये तो दे ही रखा है ना क्वेश्चन में। ये वाला एंगल we one और we to के बीच का एंगल अल्फा है। तो ये जो ए सी स्क्वायर है, ये वाला लेंथ यहाँ से ए से सी तक, ए सी स्क्वायर को तो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कोसाइन रूल से। तो अब बच्चों को लगता है कि सर कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये जो ए सी का लेंथ है वही इस we vector का लेंथ हो, तो नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है। तो अब इस we vector के लेंथ को, जिसको मैंने यहाँ पर ब्लू से बनाया है, इसका लेंथ कैसे फाइंड किया जाए। अब आप इस डायग्राम को अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। ये जो एक क्वाड्रिलेटरल आपको दिख रहा है ना, जहाँ पर ये we vector terminate कर रहा है, नाम दे दें इसका बेटा, नाम इसका चलो डी यहाँ पे कर देते हैं। तो ये जो क्वाड्रिलेटरल है देखो, ए बी सी और डी, इस क्वाड्रिलेटरल की कुछ खासियत आपको दिख रही है? सोचो सोचो, ध्यान से देखो, बेसिक फंडा है ज्योमेट्री का। ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है ना। देखो ये एंगल 90 डिग्री है, ये एंगल 90 डिग्री है, यानी कि ऐसा क्वाड्रिलेटरल है जिसके ऑपोजिट एंगल्स का सम 180 है। तो ऑब्वियसली इसका और इसका सम भी 180 होगा। ये ए बी सी डी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, यानी कि अगर मैं चाहूँ तो ए बी सी डी इन चारों पॉइंट्स को ज्वाइन करता हुआ एक सर्कल बना सकता हूँ। बिल्कुल बना सकते हैं आप। ए बी सी डी को ज्वाइन करता हुआ एक सर्कल बन जाएगा। और ये जो बी डी महाशय है जिसका मैग्नीट्यूड हमें पता करना है, ये क्या है, ब्लू वाला लाइन तो बी डी है ना, इसका मैग्नीट्यूड हमें पता करना है, वो क्या है, उस सर्कल का डायमीटर है। अब आप कहेंगे कि सर इतना कंफ्यूज हो गया मैं, मुझे फाइंड करना था कि ये किस स्पीड से ये बॉक्स मूव कर रहा है, आप कहाँ साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल डायमीटर में चले गए। अब इस क्वेश्चन को वैसे ही सॉल्व किया जा सकता है, और कोई तरीका तो मुझे समझ में नहीं आया। तो ये समझ में आ गया होगा।
बहुत सिंपल है। देखो सबसे पहले तो ये था कि इस v को फाइंड करना है, तो v को फाइंड करने के लिए हमने a पॉइंट से परपेंडिकुलर लाइन बनाया, c पॉइंट से परपेंडिकुलर लाइन बनाया, जहाँ पे दोनों परपेंडिकुलर मीट किया, इसको और बॉक्स वाले पॉइंट b को हमने ज्वाइन कर दिया, तो ये v वेलोसिटी वेक्टर हमें मिल गया। अब हमें पता करना है कि इस v वेलोसिटी वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या है, यानी कि इस बॉक्स का स्पीड क्या है। अब वो कैसे पता किया जाए, तो हमने देखा कि ये जो A B C D quadrilateral है ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। बहुत अच्छे, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बन गया, यानी कि इससे मेरा कुछ काम बन सकता है। कैसे बनेगा मैं अभी आपको बताता हूँ। ए सी का मैग्नीट्यूड हमें पता है, हमें पता करना है इस बी डी का मैग्नीट्यूड। आप ये कॉर्ड लीजिए, ये जो बी सी कॉर्ड है, ये वाला कॉर्ड, ये जो कॉर्ड है वो यहाँ पे जो एंगल बनाएगा वही एंगल यहाँ पे बनाएगा। ध्यान से देखो मैं क्या बोल रहा हूँ। ये जो बी सी कॉर्ड है, कौन सा कॉर्ड, ये वाला B C chord, angle made by B C chord at circumference वो ये है। तो ये अगर थीटा होगा तो ये भी तो थीटा होगा ना, क्योंकि अगर सेम कॉर्ड है तो सरकमफ्रेंस पे वो सेम एंगल सबटेंड करता है। यानी कि मैं ये कह सकता हूँ कि ये एंगल थीटा होगा, ये एंगल थीटा होगा। अब आप इस ट्रायंगल ए बी सी को देखिए, ए बी सी ये वाला ट्रायंगल है ना, इस ट्रायंगल की जिसको मैंने ग्रीन से कर दिया है, इस ट्रायंगल में मुझे ए सी पता है, ये we one पता है, we to पता है, तीनों साइड्स का मैग्नीट्यूड पता है, और ये एंगल कितना है अल्फा, ये भी पता है। तो मैं ये लिख सकता हूँ कि magnitude of A C divided by sine alpha this is equal to V one, ये we one मैंने मैग्नीट्यूड लिया है, डिवाइडेड बाई साइन थीटा। किस ट्रायंगल से, ट्रायंगल ए बी सी में मैंने साइन रूल लगाया है। तो ये देखो मैंने क्या लिखा, ए बी सी कौन सा ट्रायंगल है, ए बी सी, इस ट्रायंगल में साइन रूल लगाइए तो ए सी ये वाला साइड है, इसके ऑपोजिट ये वाला एंगल है, साइन अल्फा हो गया, तो A C by sine alpha this is equal to V one, ये हो गया V one, V one by sine theta, क्योंकि we one के ऑपोजिट ये थीटा एंगल है। तो ये हम लोग साइन रूल से लिख सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं है इसको लिखने में। अब आप दूसरा ट्रायंगल लीजिए, ट्रायंगल बी सी डी। ये ट्रायंगल मैंने क्यों लिया, क्योंकि ये जो ट्रायंगल बी सी डी है, इसी ट्रायंगल में तो ये वाला बी डी है ना, और मुझे बी डी ही पता करना है, ठीक है। तो अब आप ट्रायंगल बी सी डी लीजिए, तो बी सी डी में मैं ये लिख सकता हूँ B D by sine ninety. Sine ninety क्यों लिखा, क्योंकि देखो इस ट्रायंगल में मैं साइन रूल लिख रहा हूँ, तो ये जो बी डी है जो मुझे पता करना है, इसके ऑपोजिट ये एंगल क्या है, 90 डिग्री है। ध्यान दो यहाँ पर एंगल 90 डिग्री हो गया ना, ये डी सी बी ये वाला एंगल तो 90 डिग्री है, तो हम लोग लिख सकते हैं B D by sine ninety this is equal to, अब आप क्या करिए, दूसरा साइड इसका ये we one है और ये थीटा है, तो हम लोग लिख सकते हैं this is equal to V one by sine theta. ये जो ट्रायंगल है बी सी डी, इस पे ध्यान दो, इस ट्रायंगल पे जब आप ध्यान दीजिएगा तो आप ये देखिए कि ये जो बी डी है इसके ऑपोजिट ये 90 डिग्री है, तो B D by sine 90 this is equal to ये we one है V one by sine theta. अब आप दोनों साइड से V one by sine theta, V one by sine theta equate कर दीजिए, यानी कि A C by sine alpha is equal to B D. Sine 90 तो वन होता है ना, तो बी डी क्या हो गया, बी डी की वैल्यू हो गई A C by sine alpha. यानी कि क्वेश्चन मुझसे क्या पूछा था, मुझसे पूछा था बी डी जो है यानी कि इस बॉक्स का स्पीड क्या होगा, तो वो क्या हो जाएगा, बी डी उस बॉक्स का स्पीड हो गया, यानी कि इस वेक्टर का magnitude this is equal to A C by sine alpha. A C तो आपको पता है ही, इसका रूट अंडर कर दीजिए। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर हो गया कि स्पीड ऑफ बॉक्स जो है वो इसके बराबर हो गया। अब ये कितने एंगल पे मूव करेगा वो भी अब आप आसानी से फाइंड कर सकते हैं। आपको जब वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड मालूम हो गया, इसका मैग्नीट्यूड मालूम हो गया, तो ये एंगल या ये वाला एंगल फाइंड करना आसान है, बेसिक ट्रिगोनोमेट्री से आप फाइंड कर लीजिएगा। तो क्वेश्चन आपको इस तरह से ही पूछेगा कि दे देगा कि we one की वेलोसिटी कुछ टेन है, we to की वेलोसिटी कुछ ट्वेंटी दे देगा, अल्फा जो एंगल है वो thirty degree, forty five degree, sixty degree कुछ दे देगा। फिर पूछेगा कि बताओ ये जो बॉक्स है वो किस स्पीड से मूव कर रहा है, तो आंसर क्या हो जाएगा, root under V one square plus V two square minus two V one V two cos alpha divided by sine alpha.